ईडी का नाम सुनते ही भ्रष्टाचारियों की बोलती बंद हो जाती है, अपराधी बिल में छिप जाते हैं। ईडी का जब भी डंडा चलता है तो अच्छे अच्छों की हेकड़ी निकल जाती है। ईडी यानी प्रवर्तन निदेशालय, इसका नाम आते ही आपके जहन में एक ऐसी सरकारी एजेंसी की तस्वीर उभरती है जिसका काम छापेमारी करना, प्रॉपर्टी जब्त करना या फिर किसी तरह के अन्य कानून से जुड़े काम करना है। लेकिन ईडी की भूमिका बस इतनी ही नहीं है। हम आपको ईडी के एक ऐसे रूप से भी रूबरू कराएंगे जिसके बारे में आपने भी कभी नहीं सोचा होगा। तो क्या कुछ है पूरा मामला, सब कुछ आपको पॉइंट टू पॉइंट बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और हमारा खास शो टर्निंग पॉइंट। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह।
ईडी का ये चेहरा नहीं देखा होगा आप। क्यों ईडी बांट रही 2215 करोड़ के फ्लैट? किस मामले में ईडी ने लौटाए फ्लैट? क्या है ईडी का नया प्लान?
सरकारी जांच एजेंसी ईडी का जिक्र होते ही अपराधियों और भ्रष्टाचारियों की हेकड़ी निकल जाती है। लेकिन ईडी का एक ऐसा चेहरा भी है जिसे आज से पहले शायद आपने कभी नहीं देखा होगा और ना ही सुना होगा। आपने अभी तक ईडी का संपत्ति जब्त करते हुए तो सुना होगा, देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि ईडी लोगों को फ्लैट्स दे रही है, वो भी करोड़ों रुपए के? अगर नहीं तो आपको पूरी खबर जरूर देखनी चाहिए ताकि समझ आ सके कि आखिर ईडी ऐसा क्यों कर रही है। तो चलिए बिना देर किए आपको पूरी खबर बताते हैं। दरअसल ईडी के जिस रूप से हम आपको रूबरू करा रहे हैं वे ऐसे सख्त काम छोड़कर आम आदमी के घरों की रजिस्ट्री कराने में भी मदद कर रहा है। तो लाखों लोगों को उनके डूबे पैसे बांट रहा है। जी हाँ, सुनकर आप भी हैरान रह गए ना। आखिर हमेशा प्रॉपर्टी जब्त करने वाली ईडी घरों की रजिस्ट्री क्यों करवा रही है? जाहिर है कि आपके मन में भी यही सवाल उठ रहा होगा कि आखिर ये खेल क्यों हो रहा है। तो चलिए बताते हैं। दरअसल ये मामला है गुरुग्राम का, जहां ईडी ने कुछ वक्त पहले ही मनी लॉन्ड्रिंग में फंसे एसआरएस ग्रुप पर्ल की तमाम प्रॉपर्टी को अटैच किया है। गुरुग्राम में सिटी और प्रीमियम प्रोजेक्टल के इन फ्लैट्स को जब्त करने के बाद अब ईडी इनके खरीदारों को सौंप रहा है। इस कड़ी में ईडी को 2215 करोड़ रुपए के फ्लैट बांटने हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। इसके लिए खरीदारों के दावों की स्क्रूटनी की जा रही है। ईडी ने पहले दौर की समीक्षा के बाद 78 मकान खरीदारों को 20 करोड़ रुपए के मकान देने और उसका रजिस्ट्रेशन कराने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, जिसने ईडी के नए रूप को सबके सामने ला दिया है कि ईडी भ्रष्टाचारियों को छोड़ती नहीं है और जिनके साथ गलत हुआ है वो उन्हें इंसाफ जरूर दिलाती है। अब सवाल है कि आखिर ये मामला कब से अटका हुआ है, तो चलिए वो भी आपको बताते हैं। दरअसल रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मामला 2020 से अटका हुआ है।
मकान खरीदारों के पैसे मनी लॉन्ड्रिंग में यूज किए जाने के आरोपों पर ईडी ने साल 2020 में इस प्रोजेक्ट के फ्लैट को जब्त कर रखा है। अब सैकड़ों खरीदारों ने ईडी के पास अपने फ्लैट वापस पाने के आवेदन किया है। इन बायर्स के पेपर की जांच पड़ताल करने के बाद ईडी रजिस्ट्रेशन की छूट देगा। फिलहाल 78 लोगों की स्क्रीनिंग पूरी हो चुकी है और उन्हें जल्द ही मकान हैंडओवर कर दिया जाएगा।
हजारों प्रॉपर्टीज बांटेगी ईडी।
वहीं प्रवर्तन निदेशालय के एक अधिकारी ने बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग निरोधक कानून की धारा 8 की खंड 8 में ये प्रावधान है कि ईडी जब्त किए गए धन को उसके पीड़ितों को वापस लौटा सकती है। इससे अपराध रोकने के साथ पीड़ितों के साथ वास्तविक न्याय भी हो सकेगा। एसआरएस ग्रुप ने मकान खरीदारों के साथ धोखा किया था। ईडी का कहना है कि एसआरएस की तरह ही और भी कई प्रोजेक्ट हैं जहां वास्तविक पीड़ितों को उनकी प्रॉपर्टी दिलाने का प्रयास किया जाएगा। इससे पहले ईडी ने पश्चिम बंगाल में हुए रोज वैली चिट फंड घोटाले के करीब 20 लाख पीड़ितों को उनके पैसे बांटे थे। कलकत्ता हाईकोर्ट ने पीड़ितों को पैसे लौटाने का निर्देश भी दिया था। रोज वैली घोटाले में करीब दस हजार करोड़ रुपए फर्जी तरीके से वसूले गए थे। ईडी ने 12 करोड़ जब्त कर करीब 20 लाख लोगों को बांटे हैं। अभी और पैसे बांटे जाने हैं।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद हो रही है कार्रवाई।
दरअसल ईडी ने जनवरी 2020 में 2215 करोड़ रुपए की संपत्ति अटैच की थी, जिसमें एसआरएस ग्रुप के ऊपर Homebuyers के साथ धोखाधड़ी करने के आरोप थे। यह आरोप लगाया गया था कि एसआरएस ग्रुप ने लोगों से रेसिडेंशियल यूनिट के लिए पैसे लिए थे, लेकिन वे उन Homebuyers के नाम पर घर रजिस्टर नहीं कर पाया था। ये सारे फ्लैट एसआरएस ग्रुप के नाम से रजिस्टर्ड थे। ईडी ने ट्रिब्यूनल में अपील की थी। इसके बाद ये मामला पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट चला गया, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने आगे निर्देश दिया कि असली हकदारों का वेरिफिकेशन किया जाए ताकि उन्हें फ्लैट वापस दिए जा सके। ईडी के अधिकारियों ने बताया कि व्यापक वेरिफिकेशन किया गया ताकि लोगों को न्याय मिल सके। अभी और घर खरीदारों की पुष्टि होनी बाकी है, जिन्होंने घर को घर तो बुक कर लिया था लेकिन उन्हें मालिकाना हक नहीं मिला था। उनका फ्लैट भी वापस किया जाएगा। एक तरफ तो ईडी जिनके साथ नाइंसाफी हुई थी उन्हें इंसाफ दिलाते हुए उन्हें फ्लैट वापस कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ मोदी सरकार ने ईडी में भी कुछ बदलाव किए हैं, जिसके बाद ईडी को और भी ज्यादा ताकत मिल गई है। तो चलिए आपको बताते हैं उसकी पूरी कहानी।
राहुल नवीन बने ईडी के नए डायरेक्टर।
केंद्र सरकार ने एआईआरएस अधिकारी राहुल नवीन को प्रवर्तन निदेशालय का निदेशक नियुक्त किया है। वे उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईआरएस अधिकारी हैं। वे अब तक एजेंसी के एक्टिंग डायरेक्टर के तौर पर काम कर रहे थे। उन्हें पिछले साल 15 सितंबर को संजय कुमार मिश्रा का कार्यकाल पूरा होने के बाद ईडी का एक्टिंग डायरेक्टर बनाया गया था। ईडी के इंचार्ज डायरेक्टर के तौर पर नियुक्ति से पहले राहुल नवीन संजय मिश्रा के साथ काम कर रहे थे। उनके साथ काम करके उन्होंने एजेंसी के संचालन का अनुभव हासिल किया। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता वाली एक समिति ने राहुल नवीन को ईडी के प्रमुख के पद पर नियुक्त किया है। मसलन एक्टिंग डायरेक्टर से उन्हें ईडी चीफ के रूप में प्रमोशन मिल गया है। राहुल नवीन उन्नीस सौ तिरानवे बैच के भारतीय राजस्व सेवा आयकर के अधिकारी हैं। उन्होंने ईडी के पूर्व निदेशक संजय कुमार मिश्रा के कार्यकाल की समाप्ति पर 15 सितंबर 2023 को एक्टिंग डायरेक्टर का पद संभाला था। वे एजेंसी के भीतर बेहतर ट्रैक रिकॉर्ड के लिए जाने जाते हैं, जिनकी मौजूदगी में एजेंसी ने कई बड़े मामलों का खुलासा भी किया है।
सौ से ज़्यादा नेता ईडी जाँच के दायरे में।
केंद्र सरकार ने पिछले साल एक अध्यादेश जारी किया था, जिसके तहत ईडी और सीबीआई प्रमुखों का कार्यकाल दो साल की निर्धारित अवधि के बाद तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। वर्तमान में ईडी द्वारा देश के 100 से अधिक राजनीतिक नेताओं की जांच की जा रही है, जिनमें से लगभग पंचानवे प्रतिशत विपक्षी दलों से हैं। संजय मिश्रा को 19 नवंबर 2018 को दो साल के कार्यकाल के लिए ईडी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था। हालाँकि अगर देखा जाए तो उनके कार्यकाल को कई बार बढ़ाया गया है, जिससे विवाद पैदा भी हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने बाद में मिश्रा के तीसरे एक्सटेंशन को अवैध घोषित कर दिया था। इसके बावजूद भी सरकार ने अदालत से अनुरोध किया कि मिश्रा को अक्टूबर 2023 तक ईडी प्रमुख के रूप में जारी रखने की अनुमति दी जाए, लेकिन कोर्ट ने 15 सितंबर तक के लिए उनके एक्सटेंशन को मंजूर किया था। गोविंद मोहन को गृह सचिव के रूप में नियुक्त किया गया। वे उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। वहीं Govind Mohan ministry of culture के सेक्रेटरी रहे हैं। गृह मंत्रालय में विशेष कार्य अधिकारी के पद पर कार्यभार भी संभाले हैं।
दो राज्यों के सीएम को भेजा जेल।
बिहार के बेतिया जिले के रहने वाले राहुल नवीन एक ठोस और शानदार ट्रैक रिकॉर्ड वाले व्यक्ति हैं। इससे पहले नवीन ने ईडी में ही कई महत्वपूर्ण पदों पर काम किया है। इन्होंने आर्थिक अपराधों और मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े कई मामलों की जांच में अहम भूमिका भी निभाई है। साथ ही इन्होंने ईडी के विशेष निदेशक के रूप में इन्होंने कई बड़े मामलों की जांच में भी बड़ा रोल निभाया है। सत्तावन साल की नवीन नवंबर में विशेष निदेशक के रूप में ईडी में शामिल हुए थे। वहीं नवीन ने ईडी के कार्यवाहक प्रमुख के तौर पर कई अहम मामलों की बागडोर भी संभाली है। इनके कार्यवाहक वाले कार्यकाल में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी भी हुई थी। ये दोनों अलग-अलग धन शोधन के मामले में थे, जो काफी ज्यादा चर्चाओं में है। हालांकि हेमंत सोरेन को जमानत मिल चुकी है और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल अब भी जमानत की राह देख रहे हैं, क्योंकि पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया को जमानत मिल चुकी है, जिसके बाद केजरीवाल ने भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। अब देखना होगा कि क्या अरविंद केजरीवाल को भी सुप्रीम कोर्ट से कोई राहत मिलती है या फिर नहीं। बहरहाल ईडी के इस अनोखे तरीके के बारे में आप जानते थे या नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी देश दुनिया के खबरों के लिए देखते रहिए capital tv. नमस्कार।